इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, जहां पटना के बाकरगंज इलाके में स्वर्ण व्यवसायी की लूट का खुलासा कर दिया गया है। पटना के एस एस पी ने इसका खुलासा किया है, जिसमें चार लोगों को गिरफ्तार किया गया है और चार लाख छत्तीस हजार रुपए नगद बरामद कर लिए गए हैं, तो साढ़े छह किलो सोना भी बरामद कर लिया गया है। ये तमाम जानकारियां पटना के एस एस पी ने दी। वहीं उन्होंने बताया कि किस तरीके से लूट की योजना बनाई गई थी, जिसमें चार लोगों को गिरफ्तार किया गया है। उसमें से एक वेब एक जो है वो सोना व्यवसायी है जहानाबाद में, वो भी इस तरह के रेकरी किया था, जिसके बाद से ही पूरे प्लानिंग को ये तैयार किया गया था, जिसका खुलासा आज पटना के एस एस पी ने किया। सबसे बड़ा बिहार का इस साल का सबसे लूट का खुलासा हो गया है। इस वक्त की जो बड़ी खबर आ रही है वो हम अपने दर्शकों को बता रहे हैं कि पटना के एस एस पी ने इसका खुलासा कर दिया है। क्या कुछ जानकारियां दी है खुलासा करते हुए पटना के एस एस पी ने, वो पहले हम आपको सुनाते हैं।
इन इन लोगों ने एक रेंट पे खेमनी चक में अपना रेंट पे रूम लिया हुआ था, इतवारपुर में, सॉरी इतवारपुर में लिया हुआ था। तो वहीं पे पहले भागे हैं जो जहानाबाद वाले थे वो अपने घर पे चला गया था। घर पे भी नहीं, इन्होंने वहाँ पे भी एक रेंट पे रखा हुआ था, तो वहीं पे लोग चले गए थे क्योंकि उनको मालूम होता है कि अगर हम लोगों का छापामारी होगा तो घरों पर ही छापामारी होगा। और इसमें जो बरामदगी हुई है, सबसे ज़्यादा जो पिट्ठू की बरामदगी हुई है वो संपत चक से हुई है। जो अपराधकर्मी है सनी कुमार, जब उसको पता चल गया था कि मेरे बाकी साथी पकड़े जा रहे हैं तो उसने अपना सारा सोना अपने माता पिता के यहाँ पे संपत चक में वो कर दिया था, वहीं से उसकी बरामदगी की गई है उसकी निशानदेही
इसमें
सर, एक जो
पर।
रवि पेशेंट का भी नाम आ रहा था।
गाड़ी पकड़ी गई है उसमें भारत सरकार का लगा भारत सरकार का
भारत सरकार का अशोका का स्तंभ लगाया हुआ है और ये गाड़ी को लेकर झारखंड वगैरह भी जाते रहे हैं और उसके ऊपर हम लोग अलग से केस भी कर रहे हैं, क्योंकि आप जो राजकीय सिंबल होते हैं, नेशनल सिंबल्स होते हैं, उसका दुरुपयोग नहीं कर सकते हैं। ये गाड़ी आपकी कोतवाली थाना से चोरी हुई थी।
ये किनकी गाड़ी है, जब चोरी हुई थी कुछ डिटेल्स है उसका?
हाँ, इसका ये है गांधी मैदान, कोतवाली थाना कांड संख्या है, आ, इसमें इसमें नहीं लिखा हुआ है, ये है ना चार सौ सोलह ऑब्लिक इक्कीस सत्ताईस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को ये चोरी हुई थी गाड़ी।
चार सौ सोलह इक्कीस।
ये गाड़ी किसके पास थी? ये अभी कहाँ से बरामद?
ये सनी कुमार के पास गाड़ी बरामद हुई है। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि उन्होंने आ, हम उनका स्टॉक वेरिफिकेशन करवा रहे हैं। उनका जो भी उनके पास स्टॉक में जितना भी उसके पास गहना होगा उसका इनवॉइस होता है जहाँ से वो सप्लाई करते हैं, जी एस टी रिटर्न्स होंगे, I T returns होंगे, तो उसी के हिसाब से वो हमारे साथ कोऑपरेट कर रहे हैं। और अभी हमने उनसे क्वेरी किया है कि पैंतीस के जी सोना का पूरा आप अभिलेख हम लोगों को दीजिए, तो उन्होंने हमसे समय मांगा है, तो उसी के हिसाब से पूरा वो हो जाएगा। हम लोग
क्या मतलब पुलिस को शक है कि पैंतीस के जी ऑर्नामेंट्स नहीं उसका?
जी, इसलिए हम स्टॉक वेरिफिकेशन करवा रहे हैं।
तीस से पैंतीस,
एज पर एफ I R तो पैंतीस के जी सोना
As per F I R तो thirty five
तीस से पैंतीस।
और चौदह लाख कैश था।
तो कैश मैंने उतना ही है या कैश और भी है?
नहीं, कैश जो टोटल इनके जो इनका कन्फेशन आया कि तकरीबन छः लाख कैश था, जिनमें से चार लाख छत्तीस हज़ार रिकवर हो चुका है।
total total sir recovery कितना Total
नहीं।
चार बत्तीस कैश है ना,
चार बत्तीस का केजीज में है।
टोटल रिकवरी सर कितना?
केजीज में हम लोगों का जो रिकवरी है सिक्स पॉइंट फाइव केजी है, और जो पहले उनके पास बैग गया था वो जो उन्होंने खुद बोला है तकरीबन वो बता रहे हैं ढाई केजी उसमें है, हालांकि उससे
तो, टोटल कितना रिकवरी है सब मिला के पहले और अभी?
उसको मिला के तकरीबन नौ केजी हो जाएगा इसमें, क्योंकि देखिए टोटल चार अपराधकर्मी थे। सी सी टी वी फुटेज में स्पष्ट है, एक अपराधकर्मी पहले आ गया था बिना कुछ लिए, और एक अपराधकर्मी के पास पिट्ठू, दो अपराधकर्मियों के पास पिट्ठू बैग था और एक अपराधकर्मियों के पास झोला था। पिट्ठू बैग भी दोनों रिकवर हो गए हैं और उस पर जितना भी था वो कंप्लीट भरा हुआ पिट्ठू बैग एक दूसरे दिन रिकवर हो गया था, एक भरा हुआ पिट्ठू बैग कंप्लीटली अब रिकवर हो गया, और झोला में जो कैश था उनमें से इतना रिकवर हो गया।
तो आपने सुना कि किस तरीके से उन्होंने जो अपराधी हैं, जो डकैत है, वो कैसे योजना बनाए थे लूट के, ये तमाम जानकारियां पटना के एस एस पी ने दी। और जो है कह सकते हैं कि शुक्रवार के दिन ये लूट हुई थी, दिन में करीबन दो बजे, जो है पुलिस के लिए बड़ी चुनौती थी और आज चुनौती खत्म हो गई पुलिस के लिए। आगे जो अपराधी कुछ लोग और हैं बचे हुए, उसे भी पुलिस लगातार खंगाल रही है, उनको पूरी तरीके से ट्रेस कर रही है और आगे की कार्रवाई उस पर की जा रही है। पल पल की अपडेट्स के लिए आप बने रहें the H D news के साथ और देखते रहें the H D news.